हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त। आज हम देखेंगे छत्तीसगढ़ी हाना का पार्ट 2। यदि आपने छत्तीसगढ़ी हाना का पार्ट 1 अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर से जाके देखिएगा। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं। पहला हाना है kheti apan seti। खेती स्वयं करनी चाहिए, दूसरों के भरोसे करने से खेती बर्बाद हो जाती है। अपन पूछीला सब सहरावे। इसका एक ये हिंदी मुहावरा या लोकोक्ति है जो अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना, अर्थ है अपनी तारीफ स्वयं करना। दूध के जरे ह महिला फूंक के पीथे। मही मतलब होता है मट्ठा या छाछ, तो दूध का जला छाछ को भी फूंक कर पीता है। इसका अर्थ है धोखा खाने के बाद हर कदम सावधानी के साथ रखना। बर न बिहाव छट्ठी बर धान कुटाए, मतलब विवाह हुआ ही नहीं है और बच्चे की षष्ठी की तैयारी करना। तो इसका अर्थ है समय से पूर्व का उतावलापन। पाप ह छानी में चढ़ के नाचथे, अर्थ है अपराध कभी छिपी नहीं रहती। बिन रोए दाई दूध नहीं पियावे, अर्थ है जब तक हम अपनी समस्याएं व्यक्त नहीं करते हैं सहायता नहीं मिलती। कन खजूरा के एक गोड़ टूटे ले कुछ नहीं होए, मतलब छोटा मोटा हानि से अमीर लोगों का कुछ नहीं बिगड़ता है। नवा बैला के चिक्कन सिंग चल रे बैला टिंगे टिंग, अर्थात जो चीज नई होती है वो आकर्षित करता है या कहें नई वस्तु में आकर्षण होता है। दू बेटा राम के कौड़ी के ना काम के, सीधा अर्थ होगा इसका बेटों से सहारा ना मिल पाना। gaay na garu sukh sute haru, जिसके पास गाय बैल होता है उसे बहुत मेहनत करना पड़ता है। तो जिसके पास गाय नहीं रहता वह निश्चित होकर जीवन जीता है, अर्थात इसका अर्थ हो जाएगा निश्चिंत होकर जीवन जीना। जेकर मार तेकर सार, जिसके पास सामर्थ्य होता है या कहें सामर्थ्यवान को सामर्थ्य अनुसार फल मिलता है। लिटई घर मंजूर पहुना, लिटई एक छोटी चिड़िया होती है और मंजूर यानी होता है मयूर, वो बड़ा चिड़िया होता है। तो इसका अर्थ है कमजोर आर्थिक स्थिति को व्यक्त करना। चोर ल चाबे बर सिखोए, चोर को और बढ़ावा देना, इसका अर्थ होगा अपराधी को अपराध करने का नया नया पैतरा बताना या अपराधी को अपराध करने के लिए उकसाना। घर गोसिया ला पहुना डेरवाए। बाह्य व्यक्ति का रौब या बिना अधिकार के या अनाधिकार प्रभाव डालने की चेष्टा करना। करण मरेले पाँच, अर्जुन मरेले पाँच, मतलब किसी एक के ना होने से कोई फर्क ना पड़ना या बाह्य तौर पर फर्क ना पड़ना, केवल मन में पीड़ा रहना। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा ज़रूर से बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।